कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ त्रिशला और आप देख रहे हैं Prime TV. आइए रुक करते हैं उत्तर प्रदेश के कुछ अहम खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश में बारिश और पाले से लोगों को गलन का एहसास हो रहा है। आसमान में बादल छाए रहने के कारण 500 मीटर बिजली रह गई है, जबकि ठंड काफी बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। तेज रफ्तार से चल रही हवा लोगों के लिए मुश्किलें खड़ी कर रही हैं। बारिश और हवा के कारण लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, जबकि अधिकांश लोग घरों में ही कैद है। आपको बता दें कि बारिश की वजह से लोगों को खासा मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो वहीं कई लोग हैं जो जरूरी काम होने के बावजूद भी अपने काम के लिए बाहर नहीं जा रहे हैं। घने कोहरे की वजह से कई एक्सीडेंट्स भी सामने आए हैं। वहीं तो मौसम विभाग की तरफ से अलर्ट भी जारी किया गया है कि बहत्तर घंटों तक यह ठंड और बनी रहेगी। कई हाईवेज पर बड़े एक्सीडेंट्स भी देखने को मिले हैं लगातार कोहरा और बारिश के चलते। वहीं खासा अगर देखा जाए तो रबी फसल के लिए यह बारिश काफी नुकसान कर रहा है। गेहूँ, आलू और मटर का ये मौसम है और इस फसल पे बारिश काफी दिक्कत दे रहा है। आपको बता दें कि किस किसानों के लिए बहुत दिक्कत हो रही है। आप देख रहे हैं कि तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर लखनऊ से सामने आ रही है, दूसरी अलीगढ़ से और तीसरी फिरोजाबाद से, जहां पे विजिबिलिटी बिल्कुल जीरो है। लोग देखने में आसपास भी नहीं दिख रही है। लोग खासा मुसीबतों का सामना कर रहे हैं। रोडों पर गाड़ियां चलाने में भी बहुत दिक्कतें हो रही हैं। लखनऊ में सबसे ज्यादा कोहरा इस वक्त देख, देख रहे हैं आप। देख रहे हैं अलीगढ़ की तस्वीरें भी आपको दिख रही हैं, फिरोजाबाद की भी आपको दिख रही होंगी। लखनऊ में खासा कोहरा देखने को मिल रहा है। तो वहीं जरूरी कार्य होने की वजह से भी होने, होने के बावजूद भी लोग बाहर नहीं जा पा रहे हैं घने कोहरे की वजह से। ठंडी ने सबकी मुसीबत बढ़ा रखी है। तो वहीं फिरोजाबाद से संवाददाता संजीव हमारे साथ जुड़ रहे हैं। संजीव, ठंड के चलते जहां एक तरफ जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो वहीं प्रशासन की तरफ से अलाव और रैन बसेरे का क्या इंतजाम किया गया है?
देखिए त्रिशूला, प्रशासन की तरफ से अलाव और रैन बसेरे का कोई इंतजाम नहीं है। पूरे जिले में लोग ठंड से बेहाल हैं, गाड़ियां चल नहीं पा रही हैं, पूरा जिला इस समय ठंड की चपेट में है।
आ, ये ये जो मौसम है वो रबी फसल के लिए बहुत अहम माना जाता है। गेहूं हो गए, आलू हो गए, तो इस बारिश का रबी फसल पे क्या असर पड़ा है और किसानों को कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है?
देखिए, पिछले कुछ दिनों से लगातार फिरोजाबाद में मौसम खराब बना हुआ है। अभी दो तीन दिन पहले ओला ओलावृष्टि भी हुई थी, जिसके कारण किसानों को खासा नुकसान झेलना पड़ा था।
क्या क्या प्रशासन प्रशासन के किसी जिम्मेदार अधिकारी से कोई बात हुई या स्थानीय लोगों ने किसी से बात करी रैन बसेरे के इंतजाम के लिए, अलाव के इंतजाम के लिए?
जी सर। हेलो।
नहीं, प्रशासन के।
किसी अधिकारी से बातचीत नहीं हुई है। अभी कुछ दिन पहले यहाँ जो भानु किसान यूनियन के जो भानु हैं, उन्होंने यहाँ पर एक जाम, रोड जाम किया था, जलेसर रोड। तो फिर उसके बाद जो यहाँ की मेयर है वो वहां पहुंची थी ग्रामीण इलाकों में, उन्होंने सांत्वना दी थी, लेकिन किसानों का कोई कोई मुआवजा वगैरह या कुछ देने की कोई बात सामने अभी तक नहीं आई है।
मेयर के साथ साथ क्या अभी विधानसभा चुनाव आने को है, तो क्या जो वहां के प्रत्याशी है, क्या उन्होंने कोई इलाके का जायजा नहीं लिया?
विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया फिरोजाबाद में शुरू हो गई है, लेकिन यहाँ के जो विधानसभा के जो उम्मीदवार हैं वो लगातार ठंड की वजह से ना तो कोई बाहर निकल रहा है और कुछ लोग टिकट की जुगाड़ में लखनऊ में ही बने हुए हैं अभी तक।
तो आपने देखा कि जनपद फिरोजाबाद में प्रशासन की बड़ी लापरवाही किस तरह से सामने आ रही है कि कोई भी मौजूदा अधिकारी वहां पे जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। विधानसभा चुनाव नजदीक आ गए, एक तरफ जहां लोग बड़े-बड़े दावे और वादे कर रहे हैं कि वो लोगों के लिए हमेशा तत्पर है, कोई भी अभी संबंधित नेता ना कोई अधिकारी वहां पे लोगों की सहायता के लिए नहीं पहुंचा है। आप, आप तो वही आपके पीछे देखा जा रहा है कि काफी कोहरा है, विजिबिलिटी बिल्कुल जीरो है, तो क्या कोहरे की वजह से कोई एक्सीडेंट या फिर कोई ऐसी घटना सामने आई है?
नहीं, कोहरे की वजह से अभी तक कोई एक्सीडेंट या ऐसी घटना तो सामने अभी तक नहीं आई है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से विजुअलिटी बिल्कुल जीरो बनी हुई है।
तो अभी लोग वहां के लोग किस तरह से अब खुद अपने आप को बचाए रखे हैं ठंड से? क्या लोग बाहर नहीं निकल रहे, अपने कामों पे लोगों ने जाना क्या बंद कर दिया है?
लोग बिल्कुल बाहर ही निकल रहे हैं, लोग बिल्कुल बाहर नहीं निकल रहे हैं, सड़कें बिल्कुल सुनसान पड़ी हुई हैं। चुनाव का माहौल है, लेकिन उसके बाद भी कोई सरगर्मियां बिल्कुल नजर नहीं आ रही हैं।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी देने के लिए। तो आपने देखा कि फिरोजाबाद में लोगों का ठंड से कितना बुरा हाल है, कोई भी जिम्मेदार जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। नेताओं के बड़े-बड़े सिर्फ वादे हैं कि किस तरह से वो जाएंगे, लोगों की मदद करेंगे, लेकिन एक तरफ जहां विधानसभा चुनाव सर पर है तो वहीं दूसरी तरफ कोई भी नेता वहां पे जाने को तैयार नहीं है, बस सभी को वोट मांगना। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से तस्वीरों में साफ नजर आ रहा है कि कोहरे से बुरा हाल है, जीरो विजिबिलिटी है, गाड़ियों को आने जाने में भी परेशानियां हो रही है, किसानों को भी खासा दिक्कत झेलना पड़ रहा है। खास करके यह मौसम जो है वो रबी फसल के लिए बहुत अहम माना जाता है, जिसपे काफी नुकसान देखने को मिल रहा है। अब तस्वीरें अलीगढ़ से भी सामने आ रही है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लखनऊ से भी तस्वीर सामने आ रही है जहां पे विजिबिलिटी जीरो है, लोग अपने अहम कामों के लिए भी नहीं निकल पा रहे हैं ठंड की वजह से, तो वहीं बारिश के चलते लोग और भी परेशान हैं। आपको बता दें कि ठंड ने बहुत ही बुरा हाल कर रखा है। लखनऊ से तस्वीरें आप देख सकते हैं, अलीगढ़ फिरोजाबाद से हमारे साथ बने रहिए, हम आपको लगातार दिखा रहे हैं ठंड से लोगों के बहुत बेहद बुरे हाल हैं।
तो इस संवाददाता अमरदीप फतेहपुर से हमारे साथ जुड़ेंगे इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए। अमरदीप, ठंड के चलते लोगों का बुरा हाल है, लोगों तो इस मौके पर प्रशासन की तरफ से रैन बसेरे और अलाव की क्या कुछ इंतजामात हैं?
देखिए, बात ये बिल्कुल सही है कि फतेहपुर जनपद में जो इस समय अगर फतेहपुर जनपद की बात के साथ।
पूरे भारतवर्ष की बात करें तो ये पूरी तरीके से इसने ठंड ने पूरी तरीके प्रकोप में ले लिया है। पर अगर हम जहाँ पर आपने सवाल किया है कि रैन बसेरों की बात और अलाव की व्यवस्थाओं की अगर बात की जाए तो देखिए कि जो पिछली बार हमारा ये लाइव हुआ था उस पर रैन बसेरों की स्थिति पे जरूर कुछ सुधार हुआ है। कुछ ऐसी प्राइवेट संस्थाओं ने भी ऐसी रैन बसेरों की व्यवस्था की है जहाँ पर कि यात्रियों के लिए या गरीब जनजीवन के लिए व्यवस्थाएं की है। पर अगर हम ग्राम पंचायतों की बात करें तो केवल कागजी कागजों में ही अलाव जलते दिखाई पड़ रहे हैं, हकीकत में तो कुछ भी नहीं है। जी
अभी आपके यहाँ के टेम्परेचर क्या है और ठंड का असर क्या है?
देखिए, अगर हम अभी की यहाँ की अगर टेम्परेचर की हम बात करें तो लगभग जो है आठ डिग्री के आसपास सेल्सियस जो है तापमान है, जिसमें कि देख सकते हैं कि आप बहुत कम लोग ऐसे हैं जो जरूरतमंद लोग हैं जो निकल रहे हैं, बाकी तो देखा जाए तो घरेलू घरों में दुबके पड़े हुए हैं। जी
अमरदीप, बारिश की वजह से क्या किसानों के फसल पे भी कोई असर पड़ा है?
जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि जो परसों रात को जो भयंकर बारिश हुई है उस पर जो किसानों की फसलों पर जो असर हुआ है तो बिल्कुल सही बात है कि किसानों की फसलों पूरी तरीके से नुकसान की स्थिति में है, तिलहन की फसल हो या रबी की फसल हो, क्योंकि बारिश के साथ में हवा भी चली है तो गेहूं जो है, गेहूं की फसल पूरी तरीके से पट हो गई है। तो जरूर कहीं ना कहीं किसानों का नुकसान है, क्योंकि आज पहले से भी अगर देखा जाए तो किसान पहले से भी परेशान है, आवारा मवेशियों से परेशान है, इसके बाद प्रकृति की मार से भी किसान परेशान हो गया है। जी
अमरदीप, अलाव और रैन बसेरे की जायजा करने के लिए क्या कोई अधिकारी अभी आए?
देखिए, ऐसा है कि अगर हम जनपद की बात करें तो जनपद में जरूर जिलाधिकारी महोदया द्वारा, जो हमारे यहाँ की फतेहपुर जनपद की जिलाधिकारी महोदया है अपूर्वा दुबे द्वारा, वो बराबर रैन बसेरों की स्थिति पे नजर बनाए रखे हुए हैं। पर अगर देखा जाए तो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर वगैरह जो भी है, ये ग्राम पंचायतों की अगर स्थिति का हम बखान करें तो यहाँ पर कहीं भी कुछ समझ में नहीं आ रहा। हाँ, इतना जरूर है कि जैसे जो दुकानदार अपनी दुकानों के सामने कुछ चाहे गत्ते हो या लकड़ी के टुकड़े हो, उनको लेकर के लोगों की ठंड को शांत करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी तक यही मामला पूरा सामने आया हुआ है। जी।
जी, जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अमरदीप। तो आपने देखा कि संवाददाता अमरदीप ने फतेहपुर के जानकारी आपको दी कि उत्तर प्रदेश के और प्रदेश के जगह जगह पे इलाकों पे क्या कुछ बुरा हाल है ठंड की वजह से। ठंड की वजह से आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है, तो इसी में किसानों के लिए भी खासा मुसीबत खड़ा किया है। बेमौसम बरसात की वजह से किसानों को भी भारी मुसीबत का सामना करना पड़ रहा है।
आपको बता दें कि कोहरे की वजह से कहीं-कहीं पे तो विजिबिलिटी भी बिल्कुल जीरो है, जिसकी वजह से रोडों पे कई एक्सीडेंट्स भी हुए हैं, आवागमन भी बाधित हो रहा है। आपको बता दें कि लगातार ठंड और कोहरे की वजह से लोगों को बेहद ही मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से कोहरे बने हुए हैं। हम तो वही अलग-अलग जिलों से हम आपको अपडेट दिखा रहे हैं। हमारे रिपोर्टर्स आपको अलग-अलग जिलों के हालात बता रहे हैं कि वहां पे अलाव के रैन बसेरे के क्या कुछ इंतजाम है, किसानों से मिलने कोई अभी संबंधित अधिकारी गया या नहीं, क्योंकि किसानों को बेमौसम बरसात की वजह से खासा नुकसान झेलने को मिला है। रबी फसल बहुत ही अहम होता है, खासकर गेहूं के लिए, आलू के लिए बेहद ही रबी फसल को अहम माना जाता है। ठंड ठंड ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा रखी हैं। आपको तस्वीरें लगातार हम अपने स्क्रीन पे दिखा रहे हैं। लखनऊ, अलीगढ़, फिरोजाबाद, तो वहीं फतेहपुर से अभी हमारे संवाददाता ने बताया कि किस तरह से कोई भी जिम्मेदार जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है रैन बसेरों की, अलाव की। लगातार बढ़ते ठंड के चलते लोगों को खासा मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, आवागमन भी बाधित हो रहा है। तो वहीं रोडों पर और हाईवे रोडों पर विजिबिलिटी जीरो होने के कारण, कम होने के कारण लोगों को बेहद ही नुकसान, दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आवागमन भी बाधित हो रहा है। आप स्क्रीन पे लगातार तस्वीरें देख सकते हैं कि ठंड की वजह से लोगों को कितनी दिक्कत हो रही है। तो वहीं अलीगढ़ से संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आपको बता दें कि संवाददाता नितेश अलीगढ़ से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। नितेश, बढ़ते ठंड की वजह से विजिबिलिटी आपके पीछे बिल्कुल जीरो दिख रही है, बहुत कोहरा दिख रहा है, तो क्या इसकी वजह से कोई एक्सीडेंट भी हुए हैं, कोई ऐसी घटना हुई है?
मैं आपको बता दूं, लगातार ठंड पड़ने से आम जनता को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और ठंड की वजह से रोडों पर कोहरे की वजह से इतने एक्सीडेंट होते जा रहे हैं और इतनी आम जनता को इतनी परेशानी का सामना पड़ रहा है, चाहे वो जनता दुकानदार हो, चाहे वो मतलब एक्स वाई जेड, सब में दिक्कतें का सामना करना पड़ रहा है।
अभी ठंड का और क्या-क्या असर नजर आ रहा है?
ठंड का असर दुकानदारों पर भी नजर आ रहा है। इससे आम जनता बाहर नहीं निकल रही है, दुकानदारों को भी दुकानदारी में दे, असर देखने को मिल रहा है। ठंड से निजात दिलाने की
आप आपके अलावा और रन बसेरे का क्या कुछ इंतजामात है?
तो प्रशासन द्वारा अलाव और बसेरे का काफी इंतजाम किया गया है। जगह जगह चौराहे चौराहे पर अलाव जलाए जा रहे हैं और रैन बसेरों की बहुत अच्छी व्यवस्था करी जा रही है, जिसमें लोग ठंड से निजात पा सकें।
अभी आपके यहाँ का टेम्परेचर क्या है और बेमौसम बारिश की वजह से किसानों को भी बहुत दिक्कत हुई है, तो वहाँ के किसानों को क्या कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है?
किसानों की बात करी जाए तो किसानों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि लगातार ठंड से और बारिश से उन्हें काफी फसलों की बताया जा रहा है, फसलों में काफी नुकसान देखने को मिल रहा है। और अगर बात करी जाए टेम्परेचर की, तो टेम्परेचर बारिश और उसके हिसाब से आठ, सात, छह इस टाइप का टेम्परेचर होता जा रहा है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी देने के लिए। तो आपने देखा कि अलीगढ़ से हमारे संवाददाता ने बताया कि किस तरह से वहां पे लोगों को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है बढ़ती ठंड और बारिश की वजह से, किस तरह से वहां पे टेम्परेचर बेहद कम है। अलीगढ़ से हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि वहां पे किस तरह से कोहरा है, कोहरे की वजह से लोगों को बेहद ही दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लगातार हमारी स्क्रीन पे हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं लखनऊ, अलीगढ़ और फिरोजाबाद का। आप देख सकते हैं कि हाईवे और रोडों पर भी कोहरे की वजह से विजिबिलिटी काफी कम है। लोगों को आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ठंड की वजह से लोग अपने घरों में हैं, अपने जरूरी कामों, काम होने के बावजूद भी घर से नहीं निकल पा रहे हैं। तो वहीं कई जगहों पर प्रशासन मुस्तैद है, लेकिन कई जगहों पर ऐसे हालात हैं कि कोई जायजा लेने भी नहीं पहुंचा कि वहां के हालात क्या हैं और किस तरह से लोग इन दिक्कतों का अकेले सामना कर रहे हैं। हम लगातार अपनी स्क्रीन पे आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं ठंड की। तो वहीं लखनऊ से आप देख सकते हैं कि कोहरा बेहद ही लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है। लखनऊ में बिल्कुल विजिबिलिटी जीरो दिख रही है, आने जाने में लोगों को बहुत दिक्कत हो रही है। तो वहीं कई ऐसे हादसे, एक्सीडेंट के भी सामने आए हैं। बढ़ते ठंड की वजह से लोगों को खास दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि ठंड लगा, लगातार लोग दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। तो वहीं आपको बता दें कि लखनऊ में भी इस वक्त जीरो विजिबिलिटी है और लखनऊ से मौसम पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता अजहर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अजहर, ठंड के चलते जनजीवन अस्त व्यस्त हो रहा है, तो ऐसे में लखनऊ की रोडों पर अलाव और रन बसेरे का प्रशासन की ओर से क्या कुछ इंतजाम किया गया है?
जी बिल्कुल, साफ तौर से जिस तरीके से बीते 3 दिनों से या 4 दिनों से ठंड का ठंडी का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है, वहीं मौसम विभाग का भी साफ तौर से ये कहना है कि आने वाले दिनों में भी ठंड इसी तरह से बरकरार रहेगी और लगभग 30 जनवरी तक के मौसम इसी तरह रहेगा। और खास तौर पे अगर बात करें आईएमडी की, तो आईएमडी ने साफ तौर से ये कहा है कि आने वाले 3 दिनों में उत्तर प्रदेश में लगातार बारिश का जो मौसम है वो हल्की-फुल्की बारिश होती रहेगी और लगातार शीतलहर का जो प्रकोप है वो लगातार जारी रहेगा। जिस तरीके से जो पहाड़ी इलाके हैं वहां पर लगातार बर्फबारी हो रही है, जिसकी वजह से उत्तर भारत का जो इलाका है वहां पर लगातार ठंड बढ़ती जा रही है। और इसके अलावा जो मैदानी राज्य है वहां पर लगातार बारिश होने से काफी अस्त जीवन, आम जीवन अस्त व्यस्त है। और जिस तरीके से बात की जाए रैन बसोर, बसेरों की और अलाव की, तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी सी कमी जरूर देखने को मिली है, क्योंकि रैन बसोर, बसेरों में भी अलाव की काफी कमी देखने को मिली है और चौराहों पे भी। तो जिस तरह से ऐसे कई सामाजिक जो कार्यकर्ता हैं, सामाजिक संस्थाएं हैं, वो मैदान में उतरी हैं और कहीं ना कहीं कंबल, कंबल वितरण को लेकर और तमाम चीजों को लेकर लोगों के लिए तमाम तरह की सामग्री वितरण कर रही है। तो कहीं ना कहीं एक प्रशासन की तरफ से काफी लापरवाही देखने को मिल रही है, क्योंकि जिस तरह से रैन बसेरों में या चौराहों पर अलाव के इंतजाम प्रशासन द्वारा किए जाते थे, वो इस बार कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी कमी जरूर दिखी है। जी।
जी, जानकारी के लिए धन्यवाद अजहर। तो आपने देखा कि लखनऊ में भी किस तरह से प्रशासन की लापरवाही सामने आ रही है। कड़ाके की ठंड होने के बावजूद भी प्रशासन की तरफ से कोई पुख्ता इंतजाम अलाव और रैन बसेरे का नहीं किया गया है। तो आइए आगे बढ़ते अगले खबर की ओर। आपको बता दें कि कोरोना की बेकाबू रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। उधर देश में कोरोना के चलते तीन लाख तैंतीस हजार पांच सौ तैंतीस नए मामले सामने आए हैं और वायरस में बावन मरीजों की जान चली गई है, जबकि रायबरेली में कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है, जबकि बीते 24 घंटे में डीएम के बेटे समेत एक सौ उनहत्तर लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या 900 के पार पहुंच गई है। आपको बता दें कि संपूर्ण राष्ट्र में विधानसभा चुनाव है, इसी बीच COVID19 लगातार रफ्तार पकड़े हुए हैं। ओमिक्रॉन के नए केसेस और नए नए वेरिएंट्स भी इसी बीच सामने आ रहे हैं। लोगों की मुश्किलें खासा बढ़ती नजर आ रही है, क्योंकि जिस हिसाब से आंकड़ों में इजाफा हो रहा है उस हिसाब से तो यही पता चल रहा है कि COVID19 का वेव रुकने का नाम नहीं ले रहा है। लगातार लोग पॉजिटिव आ रहे हैं, जबकि इसी बीच एडीएम के बेटे के समेत एक सौ उनहत्तर लोगों के बीच एक सौ उनहत्तर और लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिले में कोविड मरीजों की एक्टिव केस लगातार बढ़ रही है। तो वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता अजहर लखनऊ से हमारे साथ जुड़ेंगे। अजहर, जिस हिसाब से लगातार COVID19 केसेस में इजाफा हो रहा है, लगातार पॉजिटिव रिपोर्ट्स आ रहे हैं, इसको लेकर क्या कुछ प्रशासन के द्वारा इंतजाम किया गया है कि इसको रोका जा सके, क्योंकि लगातार पॉजिटिव केसेस सामने आ रहे हैं?
जी बिल्कुल, साफ तौर से जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की बात करें तो बीते 24 घंटों में करीब सात हजार से ऊपर मामले सामने आए। वहीं राजधानी लखनऊ की बात करें तो लगभग 2000 से ऊपर मामले आए हैं और गौतम बुद्ध नगर में लगभग 900 से ऊपर मामले सामने आए। तो कहीं ना कहीं जो कोरोना की जो तीसरी वेव है इसका प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है और अभी चुनाव भी होने हैं और चुनाव में काफी कम समय बाकी रह गया है और इसको लेकर जो निर्वाचन आयोग की तमाम तरह की जो कोशिशें हैं, स्वास्थ्य विभाग की कोशिशें हैं कि ज्यादा से ज्यादा मतदाताओं तक लोग का वैक्सीनेशन हो जाए और उनके तक के काफी टेस्टिंग हो जाए। जिस तरीके से टेस्टिंग का जो रेशियो है वो बढ़ाया जा रहा है कि सभी लोगों का की टेस्टिंग कर दी जाए और सभी ज्यादातर मतदाताओं का वैक्सीनेशन कर दिया जाए। तो वहीं इसी बीच स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक कड़ा कदम उठाया गया है। जिस तरीके से पोलियो अभियान, पोलियो वैक्सीनेशन अभियान सरकार द्वारा चलाया जाता था, वहीं कोरोना को लेकर भी दस्तक अभियान सरकार चलाएगी और डोर टू डोर जाकर लोगों से वैक्सीनेशन को लेकर और तमाम चीजों को लेकर जायजा करेगी और वहां पर जाके डोर टू डोर लोगों का कोरोना टेस्ट भी किया जाएगा और अगर जो कोई पॉजिटिव पाया जाता है तो उसको होम आइसोलेट भी किया जाएगा और उसके अलावा आसपास के लोगों को सूचना भी दी जाएगी कि ये जो भी पॉजिटिव आए हैं उनके जो भी कांटेक्ट में आया है उनको भी आइसोलेट किया जाएगा और उनकी भी जांच की जाएगी। तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से एक कड़ा कदम उठाया गया है और आज से ये अभियान शुरू होगा और लगभग 29 जनवरी तक के ये
अजहर अजहर, ये जो डोर टू डोर जाकर के कोरोना मरीजों के की पहचान करने की अभियान सरकार द्वारा चलाई गई है, दो संयुक्त टीमों का गठन भी किया गया है, जो मरीज पॉजिटिव आते हैं, जो सामने आते हैं, उनके लिए क्या इंतजाम किया गया है? क्या कुछ अलग है उन मरीजों के लिए?
जी बिल्कुल साफ तौर से
कैसे उनको अलग रखा जाएगा, कैसे उन्हें अलग आइसोलेट किया जाएगा, या फिर उनके घरों में ही उनको दवाइयां दी जाएंगी?
जी बिल्कुल साफ तौर से जिस तरीके से जो टेस्टिंग में मरीज पॉजिटिव आते हैं डोर टू डोर टेस्टिंग में, तो उन्हें होम ही होम आइसोलेशन में ही रखा जाएगा, क्योंकि फिलहाल अभी जो ओमिक्रॉन का वेरिएंट है इसमें जो लक्षण है वो काफी इतने ज्यादा गंभीर नहीं है, साधारण ही लक्षण है, तो उन्हें होम आइसोलेशन में ही फिलहाल रखा जाएगा, क्योंकि अभी तक के अधिकतर मामले जो देखे गए हैं उसमें ओमिक्रॉन के जो मामले हैं उसमें साधारण ही लक्षण है, तो उन्हें होम आइसोलेशन में ही फिलहाल रखा जाएगा। और वैक्सीनेशन को लेकर
जो लोग वैक्सीनेशन से वंचित हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र है जहां पर वैक्सीनेशन नहीं हो पा रहा है, लोग नहीं वैक्सीनेशन करा पा रहे हैं, तो उन पर काफी जोर दिया जाएगा, क्योंकि अब चुनाव होने हैं, 10 तारीख से 10 फरवरी से चुनाव की शुरुआत हो जाएगी, पहले चरण के चुनाव है, तो कहीं ना कहीं निर्वाचन आयोग और स्वास्थ्य विभाग की भी ये पूरी कोशिश रहेगी कि लगातार जो मतदाता है वो ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेट वैक्सीनेटेड हो जाए, तो कहीं ना कहीं इससे कोरोना का जो फैलाव है उससे रोक सकेंगे। क्योंकि चुनाव में लोग निकलेंगे और वोट डालने के लिए जाएंगे तो कहीं ना कहीं ये स्वास्थ्य विभाग के लिए एक कड़ा कदम उठाया है स्वास्थ्य विभाग ने, काफी सराहनीय कदम है स्वास्थ्य विभाग के लिए। और इसके अलावा जिस तरीके से पोलियो अभियान चलाया जाता था सरकार की तरफ से और पूरा रिकॉर्ड रखा जाता था और आशा और आंगनबाड़ी जो कर्मी थे वो घर घर जाके लोगों का जायजा लेते थे और सारे रिकॉर्ड नोट करते थे, इसी तरह से ये दस्तक अभियान आज से इसकी शुरुआत होगी और 29 जनवरी तक के ये कार्यक्रम चलाया जाएगा और उसके बाद तमाम तरह के जो रिकॉर्ड हैं वो पूरे किए जाएंगे और जो भी लोग वैक्सीनेशन से वंचित हैं उन्हें वैक्सीनेशन दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की तरफ से काफी सराहनीय कदम है।
जी, जानकारी के लिए धन्यवाद अजहर। तो आपने देखा कि किस तरह से सरकार द्वारा अभियान चलाया जा रहा है, दो टीमों की गठन की गई है।
कोविड पॉजिटिव लोगों को उनके घर पे जाकर उनकी पहचान की जाएगी। पोलियो अभियान की तरह ही यह अभियान चलाया जाएगा। लोगों के घर घर जाकर लोगों की पहचान की जाएगी। पहचान के बाद पॉजिटिव आए लोगों को उपयुक्त उपचार दिया जाएगा, दवाइयों के इंतजाम कराए जाएँगे। विधानसभा चुनाव को देखते हुए यह कदम उठाया जा रहा है ताकि पता चल सके कि कितने लोग पॉजिटिव हैं और कई आंकड़े भी सामने आ सके, लोगों को समय पर वैक्सीन दिया जा सके, बूस्टर डोज दिया जा सके। लगातार सरकार की तरफ से COVID19 को लेकर, उससे बचाव को लेकर लोगों के लिए कदम उठाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र में जहां एक तरफ विधानसभा चुनाव है तो वहीं कोविड महामारी की चपेट में लोग आ रहे हैं, लगातार केसों में इजाफा हो रहा है। तो वहीं सरकार की तरफ से लगातार कई अभियान चलाकर COVID19 को कंट्रोल करने की कोशिश भी की जा रही है। इसी बीच सरकार द्वारा एक और अभियान चलाया गया है, डोर टू डोर जाकर COVID19 मरीजों की पहचान की जाएगी। आपको बता दें कि COVID19 के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं, लगातार पॉजिटिव लोगों की केसेस सामने आ रही है, तो वहीं वैक्सीनेशन की रफ्तार भी तेज हो गई है। ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाया जा चुका है, बूस्टर डोज लगाने की भी पूरी तैयारी है। COVID19 लगातार अपना पैर पसार रहा है, लोग इसके चपेट में आ रहे हैं। तो वहीं इस, इस वेरिएंट को पिछले बार के कंपेयर में कहा जाए तो कम हार्मफुल माना जा रहा है, लेकिन कोविड कोरोना की वजह से लोग परेशान हैं। इसी में विधानसभा चुनाव है तो सरकार विधानसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए लोगों के लिए ज्यादा से ज्यादा इंतजाम कर रही है। उत्तर प्रदेश में कोरोना महामारी लगातार बढ़ते जा रहा है। आपको एक बार बता दें कि कोविड मरीजों की संख्या 900 के पार पहुंच गई है। वहीं इसी बीच एक सौ उनहत्तर लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव भी आई है, जबकि बीते 24 घंटों में एडीएम के बेटे समेत एक सौ उनहत्तर लोग पॉजिटिव आए हैं। रायबरेली में भी कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। वहीं आपको बता दें कि इस वायरस से बावन मरीजों की भी जान चली गई है। वहीं वहीं इस वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए रायबरेली से संवाददाता ओम शंकर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। ओम शंकर, रायबरेली में लगातार कोविड मरीजों की संख्या बढ़ रही है, ऐसे में क्या कुछ इंतजाम है मरीजों के लिए?
के लिए हालाँकि जो है वो सारे सेंटर बनाए गए हैं, एल टू हॉस्पिटल है, एम्स से लेके हर चीज में जो है वो स्वास्थ्य जो है महकमा पूरी तरह से तैयार है। लेकिन कहीं ना कहीं आपको बता दें विधानसभा चुनाव के तैयारियों को लेकर जो भी प्रत्याशी जो है वो क्षेत्रों में भ्रमण कर रहे हैं और जो है उसी के तहत जो है ये कहीं ना कहीं जो है उसमें लापरवाही हो रही है और coronavirus फैलने का संक्रमण कहीं ना कहीं जो है वो चुनावी भी एक माहौल है।
तो क्या प्रशासन इस पे कोई अपना कार्रवाई नहीं कर रही है कि लोग जिस तरह से चुनावी प्रचार के लिए जगह-जगह जा करके प्रचार करके कोरोना के मामलों को बढ़ा रहे हैं?
जी हाँ, प्रशासन कार्रवाई कर रहा है, गाड़ियों की तलाशी ले, ले ली जा रही है, मास्क के चालान भी काटे जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो प्रत्याशी और उनके समर्थक गांव-गांव घूम रहे हैं चुनाव प्रचार करने के लिए, उनके कारण जो है ये एक समस्या बहुत बड़ी आ रही है।
क्या वहां के लोगों द्वारा इसका विरोध किया गया?
हाँ, लोगों के द्वारा अवेयरनेस तो फैलाई जा रही है, जिला प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है, लेकिन कहीं ना कहीं विधानसभा चुनाव जो है वो कोरोना संक्रमण को ही बढ़ाने में पूरी तरह से इनका योगदान ज्यादा हो रहा है।
जी, जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपको बता दें कि जहां एक तरफ प्रशासन लगातार नए नए कदम उठा रही है, नए नए तरीके अपना रही है कि मरीजों पे काबू पाया जा सके, कम केसेज आ सके, तो वहीं इसी बीच रायबरेली से बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां पे नेता लगातार प्रचार के लिए लोगों के बीच जा रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, जिसकी वजह से कोविड केसेस में इजाफा हो रहा है, लगातार दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आइए आगे बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। आपको बत, आपको आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 को जीतने के लिए सभी पार्टियां कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती हैं। ऐसे में बीजेपी को दोबारा सत्ता में लाने के लिए गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार को शामली के कैराना में डोर टू डोर प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने लोगों के बीच प्रत्याशियों के लिए वोट मांगने की अपील की से जुड़े पर्चे भी बांटे। गृह मंत्री अमित शाह ने अपर कैंपेन के द्वारा न ही मास्क लगाया और न ही कोरोना को लेकर चुनाव आयोग के निर्देशों का पालन किया था, जिसको लेकर अब समाजवादी पार्टी के ने चुनाव आयोग से शिकायत कर कार्रवाई की मांग की है। आपको बता दें कि अभी थोड़े दिनों पहले ही गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे हुए थे डोर टू डोर कैंपेन के लिए, जहां पर उन्होंने ना ही मास्क लगाया था और ना ही किसी कोरोना गाइडलाइन का, COVID19 गाइडलाइन का कोई पालन किया, जिसको देखते हुए समाजवादी पार्टी के समाजवादी पार्टी के राजेंद्र चौधरी जो राष्ट्रीय सचिव हैं सपा के, उन्होंने इसी को एक पत्र लिखा है। उन्होंने नाराजगी भी जाहिर की है कि अमित शाह, गृह मंत्री अमित शाह द्वारा कोविड गाइडलाइन की धज्जियां उड़ाई गई हैं। उन्होंने बिना मास्क लगाए डोर टू डोर कैंपेन की, लोगों से वोट की अपील की। भारतीय जनता पार्टी के लिए आपको बता दें कि गृह मंत्री भारतीय जनता पार्टी के लिए वोटों की अपील करने के लिए लोगों के बीच गए। इस दौरान उन्होंने बीजेपी के प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील की, लोगों से मुलाकात की, डोर टू डोर उन्होंने प्रचार किया। आपको बता दें कि शामली में कैराना में अमित शाह पहुंचे हुए थे, जहां उन्होंने डोर टू डोर प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने कोविड गाइडलाइन का पालन नहीं किया, ना ही उन्होंने मास्क लगाया था। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि गृह मंत्री गृह मंत्री के साथ साथ गृह मंत्री के साथ साथ कार्यकर्ताओं ने भी मास्क नहीं लगाया था। वहीं इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
लखनऊ से। गौरव, राजेंद्र चौधरी ने किस तरह का पत्र, सपा के जो नेता है राजेंद्र चौधरी, उन्होंने किस तरह का पत्र लिखा इसी को और पत्र में क्या कुछ लिखा है?
देखिए त्रिशला, मैं आपको बता दूँ, जब 8 जनवरी को चुनाव आयोग ने इलेक्शन का ऐलान किया था, चुनाव का ऐलान किया था कि सात चरणों में चुनाव होंगे, उस समय लगातार कोविड के मामले देश में बढ़ रहे थे और ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश बड़ी आबादी वाला राज्य है, उसको लेकर लगातार चुनाव आयोग ने रैलियों, सभाओं पर रोक लगाई थी। पहले ये रोक पंद्रह तारीख तक थी, उसके बाद ये रोक बाईस तारीख तक थी, अब ये रोक इकतीस तारीख तक कर दी गई। पर चूंकि वर्चुअली माध्यम से पार्टी प्रचार कर रही है, तो पहले जब 22 तारीख तक रोक थी तब कहा गया था पांच लोग घर घर जाकर जनसंपर्क कर सकते हैं, नेता लोग जाके पब्लिक भी जा सकते हैं, उनसे अपना समर्थन की मांग कर सकते हैं। उसके बाद ये संख्या पाँच से दस कर दी गई थी और दस लोगों की अनुमति दी गई थी चुनाव आयोग के द्वारा कि चुनाव आयोग आदेश देता है कि कम से कम दस लोग जा सकते हैं। पर इसके बाद भी लगातार ऐसी आशंकाएं हम लोग देख रहे थे, ऐसे मामले आ रहे थे कि
हाँ गौरव, तस्वीरों में साफ दिख रहा है कि गृह मंत्री के साथ और अधिक कार्यकर्ता भी हैं।
देखिए देखिए गृह मंत्री अमित शाह बड़ा नाम है और, और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे हैं, उस समय वर्तमान में केंद्रीय गृह मंत्री हैं।
जी,
जब वो कैराना जो कि बहुत बड़ी सीट है और बहुत ही ऐसी महत्वपूर्ण सीट है जहां पर हमेशा से ही समाजवादी पार्टी का परचम लहराता रहा है, तो इस सीट पर अमित शाह जब वहां पर कन्वेंसिंग के लिए गए थे, उस दौरान कन्वेंसिंग के दौरान जाहिर तौर पर बात है बड़ा नेता होता है तो कार्यकर्ताओं का समूह भी इकट्ठा हो जाता है, कुछ ऐसे ही समूह वहां पर इकट्ठे थे। हालांकि वहां पर मास्क ना लगाना और तमाम तरह की कोविड जो गाइडलाइंस उनको फॉलो ना करना,
सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं हो रहा है। गौरव, आप तस्वीरों में देख रहे होंगे कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं हो रहा है इसमें।
नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा है कि जो भी कोविड गाइडलाइंस है, चाहे वो सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर हो, चाहे वो मास्क लगाने को लेकर हो, और चाहे रैली सभाओं को लेकर लेकर हो, चाहे कम से कम लोगों का जनसंपर्क में जाने को लेकर हो, तमाम गाइडलाइंस की गई हैं और उनको अगर फॉलो नहीं होता है, इसको लेकर राजेंद्र चौधरी जो कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव हैं और राष्ट्रीय प्रवक्ता भी है, उन्होंने एक जो एक, एक पत्र है चुनाव आयोग को लिखा है, उन्होंने कहा है कि अमित शाह वहाँ पर जा रहे हैं और जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता है वो कन्वेंसिंग करते समय ना मास्क लगा रहे हैं और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे हैं। तो सबसे बड़ा पत्र, और इसके अलावा भी नरेश उत्तम पटेल भी चुनाव आयोग को इस तरह के पत्र लिख चुके हैं।
गौरव, जहां एक तरफ समाजवादी पार्टी वर्चुअली ही रैली कर रही है, उनके बड़े-बड़े नेता वर्चुअली संबोधित कर रहे हैं, इस बीच Bharatiya Janata party door to door campaign कर रही है, जबकि सख्त निर्देश है कि पांच लोगों से ज्यादा कैंपेन नहीं कर सकते, लेकिन जहां कोई बड़ा नेता जा रहा है वहां भीड़ हो जा रही है। तो ऐसे में क्या इलेक्शन कमीशन की तरफ से कोई कदम उठाए जा रहे हैं?
देखिए इलेक्शन तीसरा मैं आपको बताऊं कि इलेक्शन कमीशन ने ही कहा था कि पांच लोग जाके डोर टू डोर कैंपेनिंग कर सकते हैं। बाद में इसको जब इकतीस तारीख तक ये बता, बताया गया है कि रैली जनसभाएं नहीं होंगी, तो कहा गया कि आप लोग दस लोग जा सकते हैं। दस लोगों की अनुमति यहाँ पर दी गई थी, इसके चलते ही लोग जा रहे हैं। अगर हम वर्चुअल रैली की बात करें तो वर्चुअल रैली भी लगातार भारतीय जनता पार्टी द्वारा भी की गई है और समाजवादी पार्टी द्वारा भी की जा रही है।
आज भी समाजवादी पार्टी के दो बड़े नेता वर्चुअल रैली करते नजर आएंगे, जिसमें स्वामी प्रसाद मौर्य लगभग लगभग साढ़े ग्यारह बजे वर्चुअल रैली करेंगे। तो वहीं समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय महिला सभा की राष्ट्रीय अध्यक्ष जूही सिंह भी आज यहाँ पर एक वर्चुअल रैली करती नजर आएंगी। तो वर्चुअल रैली अलग हो रही है, साथ ही साथ जो डोर टू डोर कैंपेन हो रही है वो सभी दलों के जो प्रत्याशी है वो डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं। चुनाव आयोग ने दस लोगों की अनुमति दी है। हालांकि जब बड़ा नेता कोई आता है तो इस तरह के समर्थकों का हुजूम जुटना लाजमी है, पर यहाँ पर नेता, यहाँ पर चुनाव आयोग को भी एक प्रकार से सख्त गाइडलाइन देनी चाहिए और जो, जो प्रत्याशी है, जो नेता जो जनसंपर्क करने जा रहे हैं, उनकी भी जिम्मेदारी है कि वो लोगों को सावधान करें और कम से कम कार्यकर्ताओं को लेकर डोर टू डोर कैंपेन के लिए जाए।
गौरव, लगातार अभी शिकायतें आ रही हैं कि नेताओं के डोर टू डोर कैंपेन करने के चलते कोविड केसेस में भी इजाफा हो रहा है, बढ़ रहे हैं कोविड केसेस। तो ऐसे में क्या भारतीय जनता पार्टी को अपनी इस कैंपेन को थोड़े दिनों के लिए क्या कम कर देना चाहिए या फिर बिल्कुल जैसे समाजवादी वर्चुअली कर रही है वैसे करना चाहिए?
देखिए तसला, मैं आपको बता दूं कि वर्चुअल रैली भाजपा भी कर रही है, वर्चुअल रैली सपा भी कर रही है, वर्चुअल रैली अन्य कांग्रेस भी कर रही है। लगातार वर्चुअल रैली हो रही है। इसके साथ साथ जो कैंपेनिंग है कि वर्चुअल रैली होती है वो बड़े नेता करते हैं, पर जो कैंपेनिंग है वो प्रत्याशी डोर टू डोर जाके कर रहे हैं। पाँच लोगों की पहले अनुमति थी, अभी अनुमति दस लोगों की कर दी गई है। पर अगर कोविड गाइडलाइंस की बात करें कि जिसकी भी पॉजिटिव रिपोर्ट आती है तो हमने हमेशा देखा है कि वो नेता अपने ट्विटर के माध्यम से, अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से वो पब्लिक को बता देता है कि मैं कोविड पॉजिटिव हो गया हूँ, मैं आइसोलेशन में जा रहा हूँ, जो भी लोग मेरे संपर्क में आए हों वो अपनी जांच करा लें। तो निश्चित रूप से ये बात तो हो रही है कि वो अपनी जानकारी दे रहा है और कोविड पॉजिटिव पाए जा रहे हैं तो होम आइसोलेट हो जाते हैं और रैली या जो जनसंपर्क है उस कार्यक्रम में नहीं जाते हैं। पर कहीं ना कहीं कोविड गाइडलाइंस का पालन यहाँ पर इस तरह भी करना जरूरी है कि जो भी जनसंपर्क करने जा रहा है वो मास्क लगा के जाए और जो पब्लिक उनके साथ जा रही है वो भी मास्क लगाए, पब्लिक कम से कम जाए, जो भी चुनाव, चुनाव आयोग की गाइडलाइंस है दस लोगों की, वही गाइडलाइंस को पालन किया जाए।
जी, जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद गौरव। तो आपने देखा कि राजेंद्र चौधरी जो राष्ट्रीय सचिव हैं सपा के, उन्होंने इसी को पत्र लिखा है। उन्होंने पत्र ये गृह मंत्री अमित शाह के दौरे को लेकर लिखा है। आपको बता दें कि गृह मंत्री अमित शाह कैंपेन के दौरान, जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं, उन्होंने मास्क नहीं लगाया था। और ये जाहिर सी बात है कि जब कोई बड़ा नेता आता है तो उनके समर्थक भी उनके साथ भारी संख्या में मौजूद होते हैं। समर्थक भी मास्क लगाए हुए नहीं दिख रहे हैं। तो आपको बता दें कि राजेंद्र चौधरी जो राष्ट्रीय सचिव हैं सपा के, उन्होंने पत्र लिखा है। तो ये रही उत्तर प्रदेश की कुछ अहम खबरें। ऐसी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।